बीमार्णियों से बचने के लिए जरूरी है जीब की सफाई करना दिन में दो बार ब्रश करते हैं फिर भी मुह में ताजकी का एहसास नहीं होता जवाब हाँ है तो आपके लिए जरूरी है कि आपी जीब भी साफ करें वेग्यानिकों के अनुसार जब हम सोते हैं तो 300 से ज्यादा प्रकार के बैक्टिरिया हमारी जीब पर जमा हो जाते हैं जो दांतों में सड़न के साथ साथ हन्य रोगों का भी कारण बनते हैं इसलिए दिन में एक बार दांतों के साथ साथ जीब भी साफ करें जीब साफ करने के तरीके नीमबू में बेकिंग सोड़ा की कुछ बूंदे मिला कर पैस्ट बना लें और इस पैस्ट को जीब पर उंगली से लगाएं और थोड़ी देर रखने के बाद कुला करें इससे जीब पर जमी सफेद परत्व गंदगी साफ हो जाएगी नमक के पानी से कुला करके भीको साफ किया जा सकता है नीमबू के रस में हल्दी पाउडर मिलाकर इससे जीब पर मसाज करें कुछ देर मसाज करने के बाद गुनगुने पानी से कुला कर लें इससे जीब साफ हो जाएगी